नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। अपने बयानों के लिए चर्चा में रहने वाले सपा महासचिव स्वामी प्रसाद मौर्य ने अब कहा है कि हिंदू नाम का कोई धर्म ही नहीं है, यह केवल धोखा है। उन्होंने यहां तक कहा कि सही मायने में ये ब्राह्मण धर्म है। स्वामी प्रसाद ने कहा कि ब्राह्मणवाद की जड़ें बहुत गहरी हैं और सारी विषमता का कारण भी ब्राह्मणवाद ही है। ब्राह्मण धर्म को हिंदू धर्म कहकर देश के दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों को अपने धर्म के मकड़ जाल में फंसाने की एक साजिश है। स्वामी प्रसाद मौर्य लखनऊ में अर्जक संघ के संस्थापक महामना रामस्वरूप वर्मा की जयंती शताब्दी समारोह पर आयोजित समारोह को संबोधित कर रहे थे। मौर्य ने कहा कि अगर हिंदू धर्म होता तो आदिवासियों का भी सम्मान होता, दलितों का भी सम्मान होता, पिछड़ों का भी सम्मान होता, लेकिन क्या विडंबना है कि आज़ादी के पिचहत्तर साल होने पर अमृत महोत्सव मनाया, इसके बाद भी देश की प्रथम नागरिक राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को मंदिर में अपमान का घूंट पीना पड़ा है, जबकि उन्हीं के अधीन मंत्रिमंडल का एक मंत्री मंदिर के गर्भगृह में जाकर दर्शन करता है क्योंकि ऊंची जाति का है। द्रौपदी मुर्मू को इसलिए रोक दिया जाता है कि आदिवासी समाज की है। अगर आदिवासी समाज हिंदू होता तो उनके साथ ये व्यवहार होता क्या? इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।